नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का स्वागत अभिनंदन दस महाविद्या के इस एपिसोड में, जिसकी अनुकंपा से अर्थात जिनकी कृपा से चतुर्मुख ब्रह्मा षष्ठी रचना में समर्थ होते हैं, विष्णु जिनके कृपा कटाक्ष से विश्व का पालन करने में समर्थ होते हैं, रुद्र जिसके बल से विश्व संहार करने में समर्थ होते हैं, आज उसी सर्वेश्वरी जगत माता महामाया के दस स्वरूपों की अर्थात दस महाविद्या के बारे में बात कर रहा हूं। मनुष्य तभी तक मनुष्य है जब तक उसमें मनुष्य धर्म है, अन्यथा वह पंगु है। जब तक हिंदू धर्म है तभी तक हिंदू जाति अपने रूप में प्रतिष्ठित है। जिस दिन हिंदू जाति अपने धर्म को छोड़ देगी, विश्वास कीजिए उसी दिन वह अपना हिंदुत्व ही खो देगी। इस समय में जाति रक्षा एवं देश की सभ्यता की रक्षा के लिए धर्म को अपनाने की नितांत आवश्यकता है। सूर्य, चंद्र, अग्नि, औषधि, वनस्पति, कृमि, कीट, पक्षी, पशु, मनुष्य, धातु, रस, विष आदि प्रत्येक पदार्थ एक विद्या है। ये सब विश्व विद्या अंतर्गत शूद्र विद्या हैं और संपूर्ण विश्व विद्या महाविद्या है। उस महाविश्व विद्या को षष्टिक्रम के अनुसार ऋषियों ने दस भागों में विभक्त माना है। महाभागवत पुराण के अंतर्गत श्री देवी पुराण में महाविद्याओं के प्रादुर्भाव की एक रोचक कथा प्राप्त होती है। उसके अनुसार शिव से द्वेष रखने के कारण दक्ष प्रजापति ने सभी देवताओं तथा महर्षियों को अपने यज्ञ में सादर आमंत्रित किया, किंतु शिव की अपेक्षा करके उन्हें नहीं बुलाया। सती ने अपने पिता के इस यज्ञ में जाने की अनुमति मांगी। शिव ने वहां जाना अनुचित बता करके उन्हें जाने से रोका, परंतु सती अपने निश्चय पर अटल रही। उन्होंने कहा, मैं प्रजापति के यज्ञ में अवश्य जाऊंगी और वहां या तो अपने प्राण देवाधिदेव के लिए यज्ञ भाग प्राप्त करूंगी या यज्ञ को ही नष्ट कर दूंगी। यह कहते हुए सती के नेत्र लाल हो गए। वे शिव को उग्र दृष्टि से देखने लगी। उनके अधर फड़फड़ाने लगे। उनका वर्ण कृष्ण हो गया, अर्थात काला हो गया शरीर। क्रोधाग्नि से दूध के समान शरीर भी मां भयानक और उग्र दिखने लगा। उस समय मां माया का विग्रह प्रचंड तेज, जो उनका शरीर था, प्रचंड तेज से तमतमा रहा था और कालाग्नि समान, अर्थात जो काल की अग्नि होती है उसके समान मां भयानक रूप में देवी मुंडमाला पहने हुए थी और उनकी भयानक जिह्वा बाहर निकली हुई थी। उनके शीश पर अर्धचंद्र सुशोभित था। वे बार बार विकट हुंकार भर रही थी। देवी का यह स्वरूप साक्षात महादेव के लिए भी भयप्रद और प्रचंड था। उस समय उनका श्री विग्रह, जो करोड़ों मध्यान्ह के सूर्य, दोपहर के जो सूर्य होते हैं वैसे करोड़ों सूर्य हो वैसा तेज संपन्न था और वे बार बार अट्टहास कर रही थी। देवी के इस विकराल मां भयानक रूप को देख करके शिव भाग चले। भागते हुए उनको दसों दिशाओं में रोकने के लिए देवी ने अपनी अंगभूता दस देवियों को प्रकट किया। देवी की ये स्वरूपा शक्तियां ही दस महाविद्याएं हैं, जिनके नाम है काली, तारा, छिन्नमस्ता, षोडशी, भुवनेश्वरी, त्रिपुर भैरवी, धूमावती, बगलामुखी, मातंगी और कमला। अब मैं आपको हर महाविद्या की साधना, उपासना या उनकी कृपा से क्या लाभ होता है, क्या आपके कार्य सिद्ध हो जाते हैं या क्या आपकी कामनाएं पूरी हो सकती है, यह बतला रहा हूं। तो सबसे पहले काली महाविद्या से क्या लाभ होंगे? तो राज्य, लक्ष्मी, यश, इन सब का लाभ होगा। अष्ट सिद्धि प्राप्त होगी, वशीकरण प्राप्त होगा, या कोई वशीकरण करना हो, किसी वशीकरण से अनुकूलता प्राप्त करनी हो तो आप काली महाविद्या से कर सकते हैं। मुकदमा जीतने के लिए, वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रतिद्वंदी को परास्त करने के लिए काली महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ती है। अब बात करते हैं तारा महाविद्या से क्या लाभ होंगे। शत्रुओं का नाश करने और जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए तारा महाविद्या की पूजा उपासना या उनकी कृपा प्राप्त होती है, कृपा प्राप्त की आवश्यकता पड़ती है। षोडशी महाविद्या से लाभ, धर्म, मोक्ष और आर्थिक दृष्टि से उच्च कोटि की सफलता प्राप्त करने के लिए षोडशी महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ती है। भुवनेश्वरी महाविद्या, धर्म, अर्थ, मोक्ष, धन प्राप्ति, वशीकरण, सम्मोहन, इन सब कार्यों में सफलता के लिए भुवनेश्वरी महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ती है। छिन्नमस्ता, संतान प्राप्ति, दरिद्रता निवारण, लेखनी शक्तियां या कोई कलात्मक शक्तियां, बोलने की शक्ति, वाक शक्ति, इन सब के लिए छिन्नमस्ता महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ती है। त्रिपुर भैरवी महाविद्या, लाभ अतः त्रिपुर भैरवी महाविद्या से माता की आराधना, आर्थिक उन्नति, रोग शांति, ऐश्वर्य प्राप्ति तथा जो तीनों लोक हैं त्रिलोक्य में विजय के लिए आपको इनकी कृपा प्राप्ति की आवश्यकता पड़ेगी। धूमावती महाविद्या, दरिद्रता का शमन, कर्ज से छुटकारा, उधारी वसूल करने के लिए अनधिकृत रूप से यदि आपकी जमीन जायदाद पर किसी ने कब्जा कर लिया है उसे पुनः पाने के लिए आपको इस माता की कृपा की आवश्यकता पड़ेगी। बगलामुखी महाविद्या, नवग्रह शांति, वाद विवाद, अपने अधिकारी वर्ग को अपने अनुकूल करने के लिए, इन सब के लिए बगलामुखी माता की आपको कृपा की आवश्यकता पड़ेगी। मातंगी महाविद्या, शीघ्र विवाह, सुंदरता बढ़ाने और पूर्ण ग्रस्त सुख पाने के लिए अतः ग्रस्त जीवन को पूर्णतः सुखी बनाने के लिए मातंगी महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ेगी। कमला महाविद्या, जीवन में धन प्राप्ति, व्यापार वृद्धि, आर्थिक उन्नति और भौतिक सुखों की प्राप्ति के लिए कमला महाविद्या की कृपा की आवश्यकता पड़ेगी। इन्हीं सभी दस महाविद्याओं के लाभ प्राप्त करने के लिए आपको अलग-अलग Kavach प्राप्त करने की आवश्यकता नहीं है। आप चाहें तो एक ही, सिर्फ एक ही दस महाविद्या कवच बना करके धारण कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप चाहें तो जो आपका मंतव्य है, जो आपकी कामना है, उनके अनुसार हर महाविद्या का अलग-अलग कवच भी बना करके धारण कर सकते हैं।
अब प्रश्न यह उठता है कि Kavach है क्या? Kavach का अर्थ है देवी भावनाओं को स्वयं में ग्रहण करना तथा कुत्सित भावनाओं और अनिष्टकारी परिणामों से सुरक्षा प्राप्त करने के लिए प्रभु से प्रार्थना करना। इसलिए Kavach में अंग प्रत्यंग की रक्षा के लिए इष्ट देव के विभिन्न रूपों का न्यास करते हुए उनसे प्रार्थना की जाती है। ऐसे कवचों में बीज मंत्र, मंत्र तथा देवता के विशिष्ट नाम का स्मरण रहता है। अतः साधक अपनी रक्षा के लिए Kavach धारण करता है। Kavach का अभिप्राय उस माध्यम से है जिससे रक्षा कार्य संपन्न हो सके। शारीरिक सुरक्षा के लिए प्राचीन काल में लोहे और चमड़े के निर्मित वस्त्रों का आवरण का प्रयोग किया जाता था ताकि युद्ध क्षेत्र में शत्रु के आक्रमणों का उस पर कोई प्रभाव न हो सके। रक्षा करने वाली कोई भी वस्तु हो उसकी संज्ञा Kavach के समान होती है, क्योंकि Kavach का अर्थ ही है आच्छादन करना, अपने आप को ढकना। किसी वस्तु से अपने को ढका जाए तो उसे Kavach का प्रयोग करना कहा जाएगा। जिस तरह लोहे के Kavach से शारीरिक सुरक्षा का उद्देश्य पूर्ण होता है, उसी तरह आध्यात्मिक शक्तियों से ओतप्रोत Kavach का भी निर्माण हो सकता है, जिसके प्रयोग से आसुरी शक्तियों के प्रकोप से बचा जा सकता है। इसमें मंत्र शक्ति की प्रमुखता तो रहती है, श्रद्धा भावना के सम्मिलित होने से यह अत्यंत प्रभावशाली सिद्ध हो जाते हैं। अपनी रुचि व श्रद्धा वाले Kavach का नित्य प्रति पाठ भी किया जाए तो अनिष्टों से, आक्रमणों से सुरक्षा होती रहती है। अतः जो Kavach आप धारण करें उस Kavach का यदि आप पाठ करें तो और ज्यादा उससे आप फल प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपके दिमाग में भी दसमहाविद्या कवच बनाने का उद्देश्य घुमड़ रहा है तो आपने हमारे जोधपुर ऑफिस पे सिर्फ संपर्क करना है। वो आपसे आपका नाम, आपके पिता का नाम, आपकी माता का नाम, आपका गोत्र, कास्ट, एड्रेस, जो जो इंफॉर्मेशन Kavach निर्माण के लिए चाहिए वो सब आपसे लेंगे। और यदि कोई विवाहिता स्त्री अपने लिए Kavach निर्माण करना चाहती है तो अपना नाम, अपने पति का नाम, ससुराल का गोत्र और बाकी सारी इंफॉर्मेशन वैसे वैसे देंगी। जो Kavach बनेगा वो सिर्फ और सिर्फ उस व्यक्ति के लिए बनेगा जिसकी आप जानकारी देंगे, जिसकी आप डिटेल देंगे, और किसी के लिए वो Kavach काम नहीं आएगा। और Kavach तीन सौ पैंसठ दिन नहीं बनते हैं, जब जब विशेष मुहूर्त होते हैं, जैसे नवरात्रि हो गई, गणपति चतुर्थी हो गई, अब Dhanteras से लगा करके दीपावली तक ये Kavach बनेंगे। जब जब विशेष मुहूर्त होंगे तब ही Kavach का निर्माण संभव है, हर दिन Kavach का निर्माण संभव नहीं है। इसलिए जब भी आप फोन करें तब उनसे पूछ लीजिए कौन से मुहूर्त में आपके Kavach का निर्माण होने वाला है, ताकि उसके पश्चात ही आपको Kavach वो घर बैठे प्राप्त हो पाएगा।
आज बस इतना ही। आप अपने जीवन के बारे में जो सोच रहे हैं, निरंतर सुरक्षा के बारे में सोच रहे हैं, और हम भी निरंतर आपको आपके जीवन से जो सुरक्षा कैसे हो, आपकी कामना पूर्ति कैसे हो, वैसे ही उपाय लेकर के आपके समक्ष आ रहे हैं। स्वस्थ रहें, तो प्रसन्न रहें, अपना अपने घर परिवार का और घर के बुजुर्गों का बहुत बहुत ख्याल रखें, और हाँ, अपनी सुरक्षा के प्रति ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल, ज़्यादा जवाबदेह बने रहें। आप सभी को मेरा नमस्कार, शुभकामनाएं, ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।
जीवन में समृद्ध होना, सफल होना मात्र सपना नहीं है, यह उपहार है आपके मेहनत का, संघर्ष का। लेकिन कभी-कभी यह ख्याल आना भी स्वाभाविक है कि मुझे वो सब नहीं मिला जिसका मैं हकदार हूँ। पेट तो आपका बचपन में भी भरता था जब आप कुछ काम नहीं करते थे। जीवन में अचानक आई रुकावटें, बाधाएं, परेशानियां हमारे संतुलन को बिगाड़ देती हैं। जीवन नीरस, अभावग्रस्त, दीन लगने लगता है। निर्णय शक्ति क्षीण लगने लगती है। जब सभी कहते हैं कि हम भी परमात्मा के अंश हैं, ईश्वर की संतान हैं, तो ये अभाव क्यों? यदि आप भी ईश्वर के संतान हैं तो याचना नहीं, अधिकार है आपका समृद्धिशाली होना। हमारे शास्त्र वेद पुराण भरे पड़े हैं इस खजाने तक आपको पहुंचाने के लिए। कहा जाता है दीपावली पर्व चातुर्मास में आने वाला पर्व है और भगवान विष्णु जो लक्ष्मी को नियंत्रित करते हैं वे निंद्रा में रहते हैं। इसलिए चतुरा लक्ष्मी को बुद्धि विवेक से कोई वश में कर सकता है तो वे हैं प्रथम पूजन विनायक। इसीलिए दीपावली पर लक्ष्मी विनायक की पूजा करने की परंपरा है। दीपावली पर्व एक ऐसा प्रकाश पर्व है जो थोड़े से प्रयास, विश्वास व श्रद्धा के साथ मां लक्ष्मी को आमंत्रित करता है हमें समृद्धिशाली बनाने के लिए। इस लक्ष्मी विनायक कलश में संकलित की गई है 21 प्रकार की विलक्षण सामग्रियों को मंत्र जाप अनुष्ठान प्राण प्रतिष्ठा से जागृत किया है पंडित Shrimali जी के सानिध्य में विद्वान कर्मकांडी पंडितों द्वारा। इस कलश के निर्माण करने का उद्देश्य यही है कि आपको धन और बुद्धि दोनों की प्राप्ति हो और पूर्ण हो आपकी समस्त मनोकामनाएं, रिद्धि सिद्धि शुभ लाभ सहित अक्षय लक्ष्मी का भंडार।